लोकसभा चुनाव साल 2024 के चुनावी परिणाम से उत्साहित samajwadi party दफ्तर के बाहर तमाम तरह की होर्डिंग्स देखने को मिल रही है। किसी होर्डिंग में akhilesh yadav को भावी प्रधानमंत्री बताया जा रहा है तो कहीं उनको एक नई उम्मीद के तौर पर लिखा जा रहा है। इस वक्त मैं samajwadi party दफ्तर के बाहर मौजूद हूं और यहां पर तमाम तरह की होर्डिंग्स लगाई गई हैं, जिसमें एक ये होर्डिंग आपके सामने लगी हुई है, आप हैं तो विश्वास है। यानी samajwadi party कार्यकर्ताओं की तरफ से लगातार जो बात और जो उत्साह है वो लगातार देखने को मिल रहा है। लेकिन एक होर्डिंग आज जो सपा दफ्तर के बाहर लगाई गई है वो कमोवेश सबका ध्यान अपनी तरफ खींच रही है और वो होर्डिंग है ये मेरे ठीक सामने लगी हुई है, जिस पे लिखा हुआ है Ayodhya चित्रकूट तो झांकी है और Mathura अभी बाकी है, और उसके ठीक नीचे लिखा हुआ है पीडीए, यानी कि पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक। अब सबसे खास बात यह है कि जिस तरह का चुनावी परिणाम इस बार लोकसभा चुनाव 2024 में देखने को मिला है, उसके बाद से samajwadi party खासतौर पर Ayodhya की सीट को जीतने के बाद तमाम तरह के पॉलिटिकल मैसेज देने की कोशिश कर रही है। संसद में भी akhilesh yadav Ayodhya से samajwadi party के उम्मीदवार awadhesh prasad जो कि चुनाव जीते थे, उनका हाथ पकड़कर चलते हुए नजर आते हैं। चित्रकूट में भी इस बार samajwadi party और गठबंधन ने जीत हासिल की है। Ayodhya जहां पर भगवान रामलला का भव्य मंदिर बना और bjp ने ठीक उसी जगह से एक बड़े चुनावी कैंपेन की शुरुआत भी की थी। चुनाव प्रचार के दौरान तमाम सारे bjp के नेता Ayodhya का जिक्र करते हुए नजर आ रहे थे, लेकिन वही Ayodhya की सीट bjp हार गई और samajwadi party ने Ayodhya की सीट जीतने के बाद एक बड़ा पॉलिटिकल मैसेज भी दिया है। लेकिन Ayodhya और चित्रकूट में जीत के बाद जिस Mathura का जिक्र लगातार bjp की तरफ से किया जाता रहा है, bjp के तमाम सारे लोग Mathura को लेकर जिक्र करते हैं, अब उस Mathura का जिक्र samajwadi party के होर्डिंग्स में भी साफ तौर पर नजर आ रहा है। होर्डिंग में आपको एक बार फिर से दिखा देता हूं। दरअसल ये जो होर्डिंग है वो samajwadi party दफ्तर के बाहर मेन रोड पर लगाई गई है। उसमें akhilesh yadav की तस्वीर आपको नजर आ रही होगी, मुलायम सिंह यादव जी नेताजी की तस्वीर नजर आ रही होगी, प्रोफेसर रामगोपाल यादव जो कि samajwadi party के राष्ट्रीय महासचिव हैं उनकी तस्वीर है, शिवपाल यादव की तस्वीर है, डिंपल यादव की तस्वीर है। लेकिन इन तमाम सारी तस्वीरों के अलावा एक बड़ा जो पॉलिटिकल मैसेज है वो इस लाइन से निकलता हुआ नजर आ रहा है कि Ayodhya चित्रकूट तो झांकी है, यानी कि Ayodhya की सीट samajwadi party जीत चुकी है, चित्रकूट की सीट, सीट samajwadi party जीत चुकी है और Mathura अभी बाकी है, यानी अब अगली तैयारी Mathura की है। और उसके अलावा नीचे लिखा गया है पीडीए, यानी कि पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक। तो एक बड़ा पॉलिटिकल मैसेज इस होर्डिंग के माध्यम से फिलहाल samajwadi party दफ्तर के बाहर देखने को मिल रहा है और Mathura का जिक्र खास तौर पर करके samajwadi party कहीं ना कहीं bjp की घेरेबंदी की कोशिश में जुटी हुई है, क्योंकि Ayodhya की सीट bjp के लिए बहुत सेफ सीट मानी जाती रही है और इस बार Ayodhya में samajwadi party ने bjp को हराया, चित्रकूट की सीट भी आ, samajwadi party ने जीती और अब Mathura की बारी है। ये होर्डिंग फिलहाल यहां पर लगाई गई है और इसका एक बड़ा राजनीतिक संदेश देने की कोशिश भी की जा रही है। कैमरा पर्सन धर्मेंद्र साहू के साथ अशोक तिवारी, लखनऊ, News 24।